क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि हम सबको हिंदी, इंग्लिश और पंजाबी गाने कितने जल्दी याद हो जाते हैं? एक हिंदी गाने को लॉन्च हुए एक दिन भी नहीं हुआ होता कि हमें तुरंत उसकी लिरिक्स याद हो जाती है। वहीं अगर किसी सब्जेक्ट को पढ़ने की बात आए तो आगे पार्ट पीछे सपाट, बस यही होता है। मेरे पिछले CPC के Video में आपने ऑर्डर 1 से लेकर 21 तक कितने इजीली एक एग्जाम्पल की मदद से सब याद कर लिया था। तो इसके आगे के ऑर्डर्स नो डाउट पिछले से ज़्यादा टेक्निकल होते ही है और फिर ये तो CPC ठहरा। तो हमारे आज के इस Video में हम बहुत ही सिंपल स्टोरीज और ट्रिक्स की मदद से इन आगे के ऑर्डर्स को याद करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
एक आदमी है, इसे हम प्लेंटिफ मान लेते हैं। तो पढ़ लिख के इसे एक गवर्नमेंट जॉब मिली और आगे चल के इसकी शादी भी हुई। शादी के बाद कुछ रीजंस के कारण वो इंसॉल्वेंट हो गया और कोर्ट में इसके खिलाफ कुछ प्रॉपर्टी केसेस भी चल रहे थे और अल्टीमेटली इसकी डेथ हो गई। तो यहाँ आ गया order 22, death, marriage and insolvency of parties. लेकिन डेथ से पहले वो इतना इंसॉल्वेंट हो चुका था कि कोर्ट केसेस लड़ने के लिए उसके पास पैसे ही नहीं बचे, तो उसने अपना केस विड्रॉ करने का सोचा। यहाँ आता है ऑर्डर 23, withdrawal and adjustment of suits. वो इनफैक्ट इतना इंसॉल्वेंट था कि कोर्ट का फीस तक ना दे सका और ना ही सिक्योरिटी फॉर कॉस्ट जो प्लेंटिफ से कोर्ट कभी भी मांग सकता है। तो यहाँ आ जाएगा ऑर्डर 24 और 25। सो, इतने बुरे सिचुएशन के चलते कोर्ट ने कहा कि चलो अगर तुम्हें कोई मदद या फिर असिस्टेंस चाहिए तो कमीशन इशू करवा देते हैं ताकि तुम्हारे मैटर की छानबीन भी अच्छे से हो जाए और सभी विटनेसेस अकाउंट्स का एग्जामिनेशन भी हो सके। हेंस ऑर्डर 26 कमीशंस। अब इसके डेथ के बाद उसके गवर्नमेंट ऑफिस ने फैमिली को पेंशन देने से मना कर दिया, तो प्लेंटिफ की फैमिली ने गवर्नमेंट ऑफिस के खिलाफ केस फाइल कर दिया। तो गवर्नमेंट वर्ड से अब याद हो गया ऑर्डर 27 सूट्स बाय और अगेंस्ट द गवर्नमेंट। अब जैसा कि हमें समझ आया कि केस खाली इंडिविजुअल के खिलाफ ही नहीं बल्कि गवर्नमेंट के खिलाफ भी फाइल हो सकती है, तो ऐसे ही केसेस मिलिट्री वाले या बड़े-बड़े कॉरपोरेशंस, छोटी firms, trustees, executors, minors, unsound mind या इंडिजेंट पर्सन्स जैसे कि बहुत गरीब इंसान के खिलाफ भी फाइल हो सकती है। हेंस ऑर्डर 28 से लेकर 33। तो जिस प्लेंटिफ के बारे में हम बात कर रहे थे उसने अपनी इंसॉल्वेंसी के चलते एक इमूवेबल प्रॉपर्टी को भी गिरवी रख दिया था जिसका पैसा वो चुका ही नहीं पाया और उसकी फाइनली डेथ हो गई थी। तो यहाँ आ जाएगा suits relating to mortgages of immovable property, order 34। तो ये हो गया ऑर्डर 22 से 34। अब बढ़ते हैं आगे की ऑर्डर की तरफ एक और नई स्टोरी की मदद से।
समझो कि प्लेंटिफ और डिफेंडेंट के बीच कोर्ट में प्रॉपर्टी रिलेटेड कुछ डिस्प्यूट चल रहा है, जिसके बाद डिफेंडेंट का एक चेक बाउंस हो गया जो उसे प्लेंटिफ को देना था। तो अब कोर्ट ने प्लेंटिफ के प्रॉपर्टी की ज़्यादा इंफॉर्मेशन पाने के लिए एक थर्ड पार्टी की मदद चाहिए। तो यहाँ आ जाएगा इंटरप्लीडर यानी ऑर्डर 35। और इसके साथ कोर्ट ने बोला कि और भी कोई स्पेशल केस हो तो बता दो, लेकिन उससे पहले चेक बाउंस का मैटर निपटा लेते हैं। अब भाई चेक बाउंस से आपको नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स का ध्यान तो आया ही होगा। तो ये बन गया ऑर्डर 36 स्पेशल केस और ऑर्डर 37 समरी प्रोसीजर और नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स। तो शॉर्ट में बोलूं सो अब इंटरप्लीडर ऐड हो गया, कोर्ट ने स्पेशल केस के बारे में भी पूछ लिया और चेक बाउंस का मैटर भी सुना। तो सब छानबीन के बाद कोर्ट ने डिफेंडेंट को गिल्टी मानते हुए उसके खिलाफ अरेस्ट ऑर्डर निकाल दिया। तो यहाँ आ जाएगा ऑर्डर 38 अरेस्ट एंड अटैचमेंट। अब कोर्ट ने डिफेंडेंट से कहा कि चलो अगर तुम्हें कुछ टेम्पररी रिलीफ चाहिए तो इंटरलोक्यूटरी ऑर्डर निकाल लेते हैं, और इसके साथ ही जब तक मैटर सॉल्व नहीं हो जाता तुम दोनों पार्टीज की डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टी की प्रोटेक्शन की जिम्मेदारी हम रिसीवर पर डाल दे रहे हैं। यहाँ आ जाएगा ऑर्डर 39 टेम्पररी इंजंक्शंस एंड इंटरलोक्यूटरी ऑर्डर्स और ऑर्डर 40 रिसीवर्स। अब ऑर्डर 22 से 34 और ऑर्डर 35 से 40 तक हमने दो स्टोरी की मदद से इन सभी को याद कर लिया। इसके आगे के ऑर्डर्स भी काफ़ी इजीली याद हो जाते हैं। कैसे? क्योंकि ऑर्डर 41 से 45 सिर्फ अपील से ही डील करता है। Order 41 appeals from original decrees, order 42 appeals from appellate decrees, order 43 appeals from orders, order 44 pauper appeals और ऑर्डर 45 बात करता है appeals to the Supreme Court. इन पांचों को हम अल्फाबेट्स की मदद से याद कर सकते हैं। इनके पहले अल्फाबेट को अगर आप देखेंगे तो इनसे एक वर्ड बनता है, वो है ऊप्स। सो ऊप्स वर्ड से ये पांचों ऑर्डर्स बहुत इजीली याद हो जाते हैं। अब अपील्स भी हो गए, तो कितना इजी है ना इनकी मदद से इन ऑर्डर्स को याद करना। तो अपील्स के बाद अब बारी आएगी रेफरेंस और रिव्यू की, ऑर्डर 46 और 7। इनको याद करने के बाद बचे अब सिर्फ चार simple orders, order 48 miscellaneous, 49 chartered high courts, 50 provincial small cause courts, order 51 presidency small cause courts.
कितना इजी हो गया ना इतने सिंपल एग्जाम्पल, स्टोरीज और ट्रिक्स की मदद से CPC के इन सभी ऑर्डर्स को याद करना। अगर आप चाहते हैं कि हम ऐसे और भी कई CPC के कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक्स पर वीडियो बनाएं और अगर आपको हमारा वीडियो बेनिफिशियल लगा हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही और भी कई इन्फॉर्मेशन पाते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना मत भूलना। Thank you so much.